तो हेलो दोस्तों, आइए हम नया वीडियो में शुरू करते हैं। अगले वीडियो में कुछ गड़बड़ी होने के कारण आप सबों से माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि मैं दो तीन सप्ताह से वीडियो नहीं डाल रहा हूं, तो कोई बात नहीं है दोस्तों। आइए अब नए वीडियो में आप सबों का स्वागत है। अब यहाँ पर हम जीके का कुछ क्वेश्चन लेकर के आ गए हैं, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए दोस्तों, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सब्सक्राइब करना कभी मत भूलिए। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है दोस्तों, वास्को डी गामा भारत कब आया? तो वास्को डी गामा भारत कब आया दोस्तों? तो इसका सही आंसर है चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। वास्को डी गामा भारत कब आया दोस्तों? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला है? तो दोस्तों वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था। वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था। अब नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, हवा महल कहाँ स्थित है दोस्तों? हवा महल जयपुर में स्थित है दोस्तों। इसको सही से याद कर लेना है दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। हवा महल कहाँ स्थित है दोस्तों? तो जयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? तो दोस्तों सिख धर्म का संस्थापक गुरु नानक को माना जाता है। इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यह बहुत ही महत्वपूर्ण है और सप्ताह में सप्ताह में एक बार वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि भूल जाता है लोग। तो आप चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है दोस्तों? तो सिखों का प्रमुख त्यौहार बैसाखी है दोस्तों। सिखों का प्रमुख त्यौहार बैसाखी है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। लोह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? लोह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है दोस्तों? तो इसका सही आंसर है सरदार पटेल। लोह पुरुष सरदार पटेल को कहा जाता है। लोह पुरुष सरदार पटेल को कहा जाता है दोस्तों। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा जाता है दोस्तों। सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री का विजय घाट नाम है दोस्तों। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री का विजय घाट नाम है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर दोस्तों। महाभारत के रचयिता कौन है दोस्तों? तो इसका सही से आंसर याद कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये हर बार हर क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछता है दोस्तों। महर्षि वेदव्यास। महा महाभारत के रचयिता कौन है दोस्तों? तो महर्षि वेदव्यास। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर दोस्तों। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी दोस्तों? तो अर्थशास्त्र नामक पुस्तक चाणक्य कौटिल्य, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के गुरुजी थे। चाणक्य कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य के गुरुजी थे दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यह क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही क्वेश्चन लाए हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री ने दिया है दोस्तों। इसको आप जरूर याद कर लीजिएगा दोस्तों, यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों।
संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था दोस्तों? संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है दोस्तों, राजेंद्र प्रसाद था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की संविधान संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष, प्रारूप सब समिति के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो इसका सही आंसर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संविधान सभा की प्रारूप की समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। दोस्तों सही है, सही से याद कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यह क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तों। विश्व रेड क्रम विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है दोस्तों? विश्व रेड क्रॉस दिवस आठ मई को मनाया जाता है दोस्तों। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है दोस्तों? आठ मई को। सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है दोस्तों? सूर्योदय के सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है दोस्तों? तो सूर्योदय के, क्योंकि जापान में अमेरिका द्वारा परमाणु बम गिराया गया था, इसीलिए वहाँ पर सूर्योदय का, उसको सूर्योदय का देश कहा जाता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर दोस्तों, जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है दोस्तों? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया जाता है दोस्तों। इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा, क्योंकि यह क्वेश्चन हर एग्जाम पूछा है, टेंथ से लेकर के किसी भी कंपटीशन एग्जाम में जाइएगा, हर हर एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों। क्षेत्रफल की दृष्टि दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है दोस्तों? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है दोस्तों? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य गोवा है दोस्तों। तो इसको सही से याद कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है दोस्तों? तो ओणम केरल राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है दोस्तों। यह महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, इसको जरूर याद कर लीजिएगा दोस्तों। और सप्ताह में लगभग में एक बार तो जरूर देखना ही है, क्योंकि भूल जाइएगा, रिवाइज होते जाएगा तो आप लोग को याद आएगा। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी दोस्तों? दिल्ली भारत की राजधानी उन्नीस सौ ग्यारह और बारह के बीच में बनी दोस्तों, क्योंकि इसका कोई एग्जैक्ट आंसर नहीं है, इसीलिए हम ग्यारह और बारह के बीच में आपको बता रहे हैं दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। रेडियो एक्टिविटा रेडियो एक्टिविटा की खोज किसने की थी? रेडियो एक्टिविटा की खोज किसने की थी दोस्तों? तो इसका सही आंसर है हेनरी बेकलर बेक, बेकलर दोस्तों। तो इसका सही आंसर हो गया दोस्तों, इसको सही से देख लीजिए दोस्तों, क्योंकि अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर दोस्तों। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है दोस्तों? पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है दोस्तों? तो हृदय से। इसका सही आंसर हृदय से। यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, एग्जाम में हर बार पूछा जाता है दोस्तों। इसको आप सप्ताह में एक बार जरूर देखिए। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है दोस्तों? मानव शरीर शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है दोस्तों? पीयूषम पीयूष ग्रंथि। दोस्तों क्या है सही आंसर? पीयूष ग्रंथि। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है दोस्तों। तो इस, इस क्वेश्चन को तो जरूर याद कर ही लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यह तो हर बार पूछा जाता है टेंथ से लेकर के हर एग्जाम में। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप, सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध, शुद्ध रूप कौन सा है दोस्तों? तो इसका सही आंसर है हीरा। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध, शुद्ध रूप, सबसे शुद्ध रूप हीरा है दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? एक्सरे का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? तो यहाँ पर देख सकते हैं आंसर दोस्तों। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? रंटजन ने। रंटजन ने एक्सरे का आविष्कार किया था दोस्तों। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? रंटजन ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर दोस्तों, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था दोस्तों? इसका सही आंसर है तांबा। तांबा का उपयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया है दोस्तों। यह क्वेश्चन तो हर बार ही पूछता है दोस्तों, इसको तो याद कर ही लीजिएगा दोस्तों। चलते हैं, आप समाप्ति हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। मिलेंगे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों। तो आज के लिए यही, तो हम वीडियो को एंड करते हैं दोस्तों।